आज मैं आपको बहुत ही इजी से स्टाव कैसे साफ करते हैं वो टिप आप से शेयर करने जा रहे हूं इसे क्लीन करना बहुत ही आसाल है ये पाच मिनित में क्लीन हो जाता है देखिए हमार अस्टो कितना गंदा है अब हम इसे पार्श मिनित में अच्छे से साफ करेंगे इसके लिए जो जा इंग्रिडेंस चाहिए पहले आपको मैं पताती हूं देखिए इसके लिए मैंने जो इंग्रिडेंस लिया है वो है एक कप वाशिंग पॉडर कोई भी कंपन में विल की यूंदी का वाशिंग पॉडर अपले सकते हैँ थोड़ा सा बेकिंग सोडर ऑ थोड़ा सा वेनिगर करेंगे के अब थोड़ा सा बेकिंग सोडा एट करेंगे उसके लगपग तीन टेबल स्पून अब इसमें हम वेनिगर को एड़ करेंगे दिखिए वेनिगर को एड़ करने से कितना जागा रहा है इसमें अब इसको हम अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ा सा विनिगर याड़ करके हम इसको अच्छे सा पेस्ट बनाएंगे अब हम इस पेस्ट को स्टोप पर चालो अच्छे से स्प्रेट करेंगे स्टोप पे अच्छे से स्प्रेट करना है अब हम एक पूराना टूट बेस्ट लेके इस अच्छे से स्टोप के चारा तरफ अच्छे से लगा देंगे इस पेस्ट को अच्छे से लगा लिया है अब हम इसे पांच में तक ऐसे छोड़ देंगे देखिए दोस्तों हमारे पांच में ठो गए है हमने एक मेटल स्क्रबबर लिया है उससे हम अच्छे से क्लीन करेंगे इसे अच्छे से लगड़ेंगे देखिए कितनी आसानी से अच्छे से निकल रहा है इस तरह साफ करना बहुत ही आसान है आप लोग जरू ट्राइक कीजिएगा ज्यादा मेहनत नहीं लगेगी इसके लिए इस तरह अच्छे से लगड़ना है देखिए दोस्तों हमारा सारा मेल निकल रहा है अब हम एक स्पोंज की सहाता से इसे क्लीन करेंगे देखिए मैंने स्पोंज दिया है इस सहायता से हम अच्छे से क्लीन करेंगे देखिए कितना साफ हो गया है इसी तरह सारे स्ट्रोक को हम अच्छे से क्लीन करेंगे देखिए दोस्तों हमारा स्ट्रोक कितना अच्छे से क्लीन हो गया है लेकी कि या चाचा मक्राई देखिए दोस्तों हमाई स्टोव अच्छे से क्लीन हो गया है अगर आपको मेरा इटीप पसंद आये तो मेरा चैनल को जलू सब्सक्राइब कीजिए अपने फ्रेंग्स के साथ शेयर कीजिए तो और लाइक कीजिए थैंक्यू फॉर वाचिंग